Hello everyone, आज हम इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं इंपॉर्टेंट शिखर सम्मेलन जो भी summits हुए थे 2023 में। तो कंप्लीट आपको ये लिस्ट प्रोवाइड कर दी गई है। तो स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक। पहला प्रश्न है, नाम शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित किया जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा कंपाला। युगांडा एक देश है, इसकी राजधानी है कंपाला। वहाँ पे नाम शिखर सम्मेलन 19वें नंबर का आयोजित किया जाएगा। और ये कब तक होगा? युगांडा इसका अध्यक्ष, तो 2024 से लेके 2027 के दौरान नाम समूह का अध्यक्ष रहेगा युगांडा। नाम का यदि फुल फॉर्म देखें, नॉन अलाइंड मूवमेंट, ठीक है। और हमारे जो विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, जनवरी 2024 में युगांडा नाम शिखर सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे। अठारहवां जो नाम सम्मेलन हुआ था ये अजरबैजान में हुआ था, जहां पे अभी सी ओ पी ट्वेंटी नाइन प्रस्तावित है होना। ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा रूस की राजधानी मॉस्को में। तो सोलहवां जो ब्रिक्स सम्मेलन हुआ होगा 2024 में, ये रूस की राजधानी मॉस्को में होगा। और पंद्रहवां जो हुआ था दक्षिण अफ्रीका की जोहान्सबर्ग में, ठीक है। और इस बार की यदि 2023 में थीम की बात करें तो BRICS and Africa partnership for mutually accelerated growth, sustainable development and inclusive multilateralism. तो ये सब आपको ध्यान में रखना है, इसकी जो थीम है। और पंद्रहवां वाला हुआ था जोहान्सबर्ग में और सोलहवां वाला होना होने को है 2024 में मॉस्को में। ब्रिक्स के नए पांच सदस्य जुड़े हुए हैं, आपको ध्यान में रखना है। मिस्र, ईरान, इथियोपिया, सऊदी अरब और यूएई। कब जुड़े? तो 1 जनवरी 2024 को। ध्यान में रखना है कि अर्जेंटीना के भी पास ये प्रस्ताव था, परंतु जो अर्जेंटीना के राष्ट्रपति हैं जेवियर माइली, इन्होंने ब्रिक्स समूह में शामिल होने के लिए जो निमंत्रण है आधिकारिक रूप से अस्वीकार कर दिया था, तो अर्जेंटीना इसमें शामिल नहीं है। सी ओ पी ट्वेंटी नाइन सम्मेलन 2024 किस देश में आयोजित किया जाएगा? इसका सही उत्तर हो जाएगा अजरबैजान। तो सी ओ पी ट्वेंटी नाइन जो है 11 से 24 नवंबर के बीच 2024 में अजरबैजान की जो राजधानी है बाकू में किया जाएगा। यदि सी ओ पी थर्टी की बात करें तो बेलेम दो पारा ब्राजील में ये जगह है, वहाँ पे आयोजित किया जाएगा। सी ओ पी ट्वेंटी एट दो हज़ार तेईस में हुआ था दुबई यूएई में हुआ था। सी ओ पी सत्ताईस की बात करें तो ये शर्म अल शेख इजिप्ट में हुआ था। सी ओ पी वन यानी कि जो फर्स्ट नंबर का उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था बर्लिन, ये जर्मनी की राजधानी है यहाँ पर। सी ओ पी एट दो हज़ार दो में तो ये न्यू दिल्ली यानी कि इंडिया में हुआ था। और तैंतीसवां नंबर का जो सी ओ पी है वो भी भारत में होना प्रस्तावित रखा गया है। छिहत्तरवीं वार्षिक विश्व स्वास्थ्य सभा कहाँ आयोजित की गई है? तो ये जिनेवा, इसका सही उत्तर हो जाएगा जिनेवा के स्विट्जरलैंड में। थीम की बात करें तो W H O at seventy five, saving lives, driving health for all, ये इसकी थीम है। किस देश ने छठा हिंद महासागर सम्मेलन 2023 आयोजित किया है? तो सिक्स्थ नंबर का इंडियन ओशन कॉन्फ्रेंस 2023 बांग्लादेश ढाका में ये आयोजित किया गया, मई 2023 की ये बात है। तो थीम की बात करें तो peace, prosperity and partnership for a resilient future, ये इसकी थीम थी। आईओसी यानी कि इंडियन ओशन कॉन्फ्रेंस, जो भी हिंद महासागर के आसपास के देश हैं उनका एक प्रमुख परामर्शदात्री ये मंच है।
यहाँ पे जो भी क्षेत्रीय आपसी सहयोग है उनकी संभावनाओं पर विचार विमर्श किया जाता है। ठीक है, जो हिंद महासागर के बॉर्डर पे जो भी देश स्थित हैं वो इसके मेंबर्स हैं। तो पहला सम्मेलन जो हुआ था सिंगापुर में हुआ था और पांचवा सम्मेलन 2021 में हुआ था अबू धाबी में, अबू धाबी। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएसए की छठी सभा किस शहर में हुई? तो ये नई दिल्ली में हुई थी। इसकी अध्यक्षता की थी आर के सिंह ने, जो कि हमारे केंद्रीय ऊर्जा और नवीन नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री हैं। और ये नई दिल्ली यानी कि भारत मंडपम में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की छठी सभा का आयोजन किया गया था। और इसकी जो स्थापना है अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की, तो ये 2015 में हुई थी। हेडक्वार्टर की बात करें तो गुरुग्राम हरियाणा में इसका हेडक्वार्टर है। इसके महानिदेशक हैं अजय माथुर। नेक्स्ट, विश्व के सबसे बड़े कपड़ा आयोजन भारत टेक्सास 2024 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो भारत टेक्सास है तो ये भारत ही करेगा ऑब्वियसली। तो भारत टेक्सास 2024 ये ऑर्गेनाइज किया जाएगा नई दिल्ली, कब? फरवरी 2024 में। टेक्सास आपको पता है कि कपड़े के लिए बहुत ही फेमस स्थान है। तो जो हमारे मंत्री हैं पीयूष गोयल, जो कपड़ा मंत्री हैं, यूनियन मिनिस्टर ऑफ टेक्सटाइल्स, जो वाणिज्य और इंडस्ट्री के मंत्री हैं, उपभोक्ता मंत्रालय भी इनके अधीन में है और फूड एंड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन भी, खाद्य वाला भी और सामाजिक जो वितरण होता है उसके भी जो मंत्रालय के अधीन है श्री पीयूष गोयल। अठारहवां पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन 2023 किस शहर में आयोजित हुआ था? तो ये जकार्ता में हुआ था। ठीक है, अठारहवां ईस्ट इन एशिया समिट, ठीक है, ईस्ट एशिया समिट ये जकार्ता यानी कि इंडोनेशिया में हुआ था। प्रधानमंत्री मोदी जी ने अटेंड किया था बीसवां आसियान समूह का जो सम्मेलन हुआ था। ठीक है, तो बीसवां जो association of South East Asian Nations, ASEAN की आपको फुल फॉर्म ध्यान में रखनी है। और अठारहवां ईस्ट एशिया समिट ये जकार्ता में हुआ था, इंडोनेशिया में। ठीक है, तो ये दोनों ही आपको ध्यान में रखने हैं। और जो ईस्ट एशिया समिट है ये इसको स्टैब्लिश किया गया था 2005 में। तो ये इसके मेंबर्स की बात करें तो 18 हैं और भारत भी इसका एक मेंबर है। तिरालीसवां आसियान सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? तो ये आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना है, जकार्ता में किया गया था आसियान। तो आसियान के फुल फॉर्म की बात करें तो association of South East Asian Nations, ठीक है। और थीम की बात करें तो ASEAN matters epicentrum of growth. ASEAN की स्टैब्लिशमेंट की बात करें, मतलब स्थापना कब हुई थी, तो 8 अगस्त 1967 में स्थापित हुआ था आसियान। और मेंबर यानी कि सदस्य की बात करें तो 10 हैं और हेडक्वार्टर इसका है, जो मुख्यालय है वो है जकार्ता इंडोनेशिया में। ठीक है, ध्यान में रखना है आसियान का full form association of South East Asian Nations और हेडक्वार्टर है इसका जकार्ता यानी कि इंडोनेशिया में। उन्नीस सौ सड़सठ में इसका स्थापना हुआ था और मेंबर्स हैं सदस्य 10 देश। और अभी ग्यारह हो चुके हैं, ग्यारहवां है ईस्ट तिमोर देश, ध्यान में रखना है।
पहला डब्ल्यू एच ओ पारंपरिक चिकित्सा वैश्विक शिखर सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया था? तो ये गांधीनगर, ध्यान में रखना है। पहला डब्ल्यू एच ओ पारंपरिक चिकित्सा वैश्विक शिखर सम्मेलन गांधीनगर में आयोजित किया गया था। और यदि बात करें इसको होस्ट किया गया था डब्ल्यू एच ओ और मिनिस्ट्री ऑफ आयुष, आयुष मंत्रालय के द्वारा इसको हेड किया गया था। जो हमारे आयुष मंत्रालय के जो मंत्री हैं वो हैं सर्बानंद सोनोवाल, ठीक है। तो डब्ल्यू एच ओ के जो डायरेक्टर जनरल हैं वो हैं टेड्रोस अधनहोम और जो आयुष मंत्रालय के अधीन हमारे जो मंत्री हैं वो हैं सर्बानंद सोनोवाल। इन दोनों लोगों ने जो पहला डब्ल्यू एच ओ पारंपरिक चिकित्सा वैश्विक शिखर सम्मेलन है उसका आयोजन गांधीनगर में करवाया था। कौन सा देश 2025 में विश्व के सबसे बड़े संरक्षण सम्मेलन की मेजबानी करेगा? तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा यूएई, यानी कि अबू धाबी में 2025 में विश्व के सबसे बड़े संरक्षण सम्मेलन की मेजबानी ये करने वाला है। तो यदि बात करें संरक्षण के उद्देश्य से तो आईयूसीएन एक संस्था है जो रिपोर्ट जारी करता है किसी भी पुष्प या किसी भी जानवर की जो उसकी स्थिति होती है कि वो ख़त्म होने की कगार पे है या फिर अभी थोड़ा बहुत बची है इसकी प्रजाति, तो इस तरीके के जो संरक्षण का रिपोर्ट जारी करता है आईयूसीएन। तो उसके बारे में जान लेते हैं कि इसकी जो स्थापना हुई थी ये 5 अक्टूबर 1948 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, मुख्यालय तो ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है। और इसके जो डायरेक्टर जनरल हैं वो हैं ब्रूनो ऑब्रिल। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की अध्यक्षता किस देश ने की है? तो ये आपको सभी को पता होगा कि हमारे प्यारे देश भारत ने इसकी अध्यक्षता की थी। वो भी फर्स्ट एवर अगर बात करें, पहली बार साउथ एशिया के पर्सपेक्टिव से भी बात करें और भारत के भी पर्सपेक्टिव से बात करें तो ये फर्स्ट टाइम ऐसा था कि जी ट्वेंटी समिट हेल्ड हुआ था, यानी कि हुआ था ये सम्मेलन। और ये एडिशन यानी कि संस्करण की बात करें तो ये 18 नंबर का था। थीम की बात करें तो वसुधैव कुटुंबकम ये थीम थी, या फिर एक तरीके से और कह सकते हैं एक पृथ्वी एक परिवार और एक भविष्य, one earth one family one future. 2022 की थीम की बात करें, ये जी जो 2022 में जी ट्वेंटी समिट हुआ था ये इंडोनेशिया में हुआ था, तो इसकी थीम थी recover together recover stronger. Okay, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं जी सेवन शिखर सम्मेलन 2023 की अध्यक्षता किसने की थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा जापान। तो संस्करण में यदि बात करें उनचास नंबर का ये संस्करण था, इसका आयोजन हुआ था जापान के हिरोशिमा में। प्रधानमंत्री मोदी जी ने भी इसमें भाग लिया था। और अड़तालीसवां जी सेवन सम्मेलन 2022 में जर्मनी देश में हुआ था। और वर्तमान जो सदस्य हैं जी सेवन यानी कि सात सदस्य देश हैं, America, United Kingdom, Canada, France, Germany, Italy और जापान। देखिए उन्नीस सौ अंठानवे की यदि बात करें तो रूस को औपचारिक रूप से समूह में शामिल कर लिया गया था, लेकिन जी सेवन को जिससे जी एट में बदल दिया गया था। हालांकि रूस जो है क्रीमिया देश पर कब्जा कर लेता है 2014 में, इसकी वजह से जो रूस देश को जी एट की ग्रुपिंग से निकाल दिया गया, इसलिए 2014 में फिर से जी एट न होकर जी सेवन बन गया। ठीक है, जी सेवन और वर्तमान में ये सारे देश इसके सदस्य देश हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं नाटो शिखर सम्मेलन 2023 की तैंतीसवां संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा विलिनस, लिथुआनिया देश में। तो भाग लेने वाले नेताओं ने यूक्रेन पर चल रहे जो रूसी आक्रमण के साथ साथ यूक्रेन और स्वीडन की नाटो में संभावित सदस्यता पर भी चर्चा की थी। और यदि बात करें नाटो शिखर सम्मेलन 2022 की, तो ये स्पेन के मैड्रिड में हुआ था और इकतीसवां संस्करण 2021 में ब्रुसेल्स यानी कि बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में हुआ था। बट आपको ये मोस्ट इंपॉर्टेंट ध्यान में रखना है कि जो तैंतीसवां जो संस्करण था नाटो का, ये लिथुआनिया विलिनस में हुआ था। अब देखिए नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, ये नाटो का फुल फॉर्म है और इसका गठन हुआ था 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को। और मुख्यालय की बात करें तो ब्रुसेल्स यानी कि बेल्जियम में है। महासचिव की बात करें तो जेंस स्टोल्टेनबर्ग हैं। अध्यक्ष बात करें 31 स्टेट्स इसके सभी अध्यक्ष हैं इसमें। और अप्रैल 2023 में फिनलैंड इकतीसवां सदस्य बना था। तो कितने सदस्य हो गए टोटल? 31, और सभी क्या हैं इसके अध्यक्ष हैं। अब कुछ और यहाँ पे इंपॉर्टेंट Summits की बात कर लेते हैं। तो पहला वैश्विक एआई सुरक्षा शिखर सम्मेलन 2023 ये यूनाइटेड किंगडम में हुआ था। ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट 2023 ये देहरादून में हुआ था। प्रधानमंत्री मोदी जी को सीओपी 33 नंबर का जो तैंतीसवां नंबर का सम्मेलन है उसको उसकी मेजबानी का प्रस्ताव रखा गया है 2028 में। नौवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव ये होगा फरीदाबाद में जनवरी 2024 में। बयालीसवां भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला 2023 ये नई दिल्ली ये नई दिल्ली में हो चुका है। विश्व स्वास्थ्य शिखर सम्मेलन 2023 बर्लिन जर्मनी में हुआ था। एक सौ इकतालीसवां अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति आईओसी सत्र ये मुंबई में हुआ था। चौदहवीं विश्व मसाला कांग्रेस ये नवी मुंबई में हुआ था। और यदि बात करें बयालीसवां भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला तो ये नई दिल्ली में हो चुका है। वैश्विक बाजरा सम्मेलन 2023 ये भी नई दिल्ली में हुआ था। चौदहवां वैश्विक कौशल शिखर सम्मेलन ये भी नई दिल्ली में हुआ था। नेक्स्ट, बिम्स्टेक की बीसवीं मंत्री स्तरीय बैठक 2023 में कहाँ आयोजित हुई थी? इसका सही उत्तर हो जाएगा थाईलैंड। ठीक है, तो ये जो थाईलैंड का बैंकॉक है राजधानी, वहाँ पे छठे नंबर की बिम्स्टेक समिट हुई थी। अब यदि बात करें इंडिया की, तो इंडिया ने होस्ट किया था first meeting of governing board of BIMSTEC, ये कहाँ पे? तो बेंगलुरु में। ठीक है, और पांचवें नंबर का जो बिम्स्टेक समिट हुआ था 2022 में, तो ये श्रीलंका के कोलंबो में हुआ था। लेकिन आपको ध्यान में रखना है 2023 वाला तो ये थाईलैंड की राजधानी बैंकॉक में हुआ था। नेक्स्ट, 2023 में शंघाई सहयोग संगठन एससीओ की अध्यक्षता किसके पास है? तो ये भारत के पास में। तो एससीओ समिट 2023 ये होस्ट इंडिया, और एससीओ समिट 2022 तो ये समरकंद उज्बेकिस्तान में हुआ था। ध्यान में रखना है 2023 वाला इंडिया और 2022 वाला ये उज्बेकिस्तान में था। ठीक है, नेक्स्ट, अब यहाँ पे एससीओ के बारे में बात कर लेते हैं। ये फॉर अ सिक्योर एससीओ, ये इसकी थीम थी। और देखिए सिक्योर का यहाँ पे फुल फॉर्म है सिक्योरिटी फॉर सिटीजन, और ई फॉर इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो हमारी आर्थिक विकास है, फिर कनेक्टिविटी, यूनिटी, रिस्पेक्ट और जो हमारे पर्यावरणीय संरक्षण है। तो इन सभी की थीम के साथ ये एससीओ का समिट हुआ था। और थीम जी ट्वेंटी की बात करें तो ये हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं कि वसुधैव कुटुंबकम, हमारा सारी पृथ्वी परिवार के रूप में है।
2023 में आसियान की अध्यक्षता किसके पास में है? तो 2023 में आसियान की अध्यक्षता इंडोनेशिया के पास में थी। कौन सा देश पहले वैश्विक बौद्ध सम्मेलन की मेजबानी कर रहा है? तो भारत देश आपको ध्यान में रखना है। थीम की यदि बात करें तो responses to contemporary challenges, philosophy to praxis, और प्लेस यानी कि नई दिल्ली में इसको आयोजित किया जाएगा। विश्व आर्थिक मंच 2023 शिखर सम्मेलन किस देश में आयोजित किया जा रहा है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा स्विट्जरलैंड। और थीम की यदि बात करें तो cooperation in a fragmented world, इस टूटे हुए बिखरे हुए संसार में एक साथ कोऑपरेट करके रहना, तो इस तरीके का ये थीम इसका डिसाइड किया गया था। और संस्करण की बात करें तो तिरपनवा ये संस्करण था डब्ल्यू ई एफ यानी कि विश्व आर्थिक मंच 2023 शिखर सम्मेलन का। और इसकी जो मेजबानी कौन से देश के पास में? तो स्विट्जरलैंड। रायसीना डायलॉग जिसका हाल ही में उद्घाटन किया गया किस क्षेत्र में एक सम्मेलन है? तो ये विदेश नीति का है। ये रायसीना डायलॉग ये नई दिल्ली में हुआ था। एडिशन यानी संस्करण की बात करें तो आठवां हुआ था। थीम 2023 की बात करें तो provocation, uncertainty, turbulence, lighthouse in the tempest, तो ये थीम थी रायसीना डायलॉग की, जो कि इनॉग्रेट किया गया था रिसेंटली, और ये विदेश नीति से संबंधित है। ठीक है। वैश्विक कार्यक्रम बायो एशिया 2023 किस राज्य में आयोजित किया गया? तो ये तेलंगाना में किया गया था। पीएम मोदी ने वन वर्ल्ड टीबी समिट को कहाँ से संबोधित किया था? तो ये वाराणसी से संबोधित किया था। ध्यान में रखिएगा, जो टीबी है जो कि बैक्टीरिया से होता है, को खत्म करना है 2025 तक, which is five years ahead of the global target of 2030। Global जो टारगेट है, मतलब वर्ल्ड वाइड जो पूरे संसार में टारगेट है 2030 तक खत्म करना है, पर इंडिया का जो हमारा एम्बिशियस टारगेट है कि हम 2025 तक खत्म कर सके टीबी को। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, ग्लोबल मिलेट्स यानी कि श्री अन्न अब नाम हो गया है, सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? तो ये नई दिल्ली में किया गया था। ध्यान में रखना है, Food and Agricultural Organisation and United Nations, इन दोनों के ही द्वारा 2023 को इंटरनेशनल ईयर्स ऑफ मिलेट्स यानी कि बाजरा श्री अन्न का वर्ष घोषित किया गया है। ठीक है, 2023 को। प्रौद्योगिकी और नवाचार पर एशिया के सबसे बड़े शिखर सम्मेलन उमागिन चेन्नई 2023 का आयोजन किया जाएगा। ये चेन्नई में ही किया जाएगा, उमागिन चेन्नई। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, ये स्किल डेवलपमेंट के लिए ये एक समिट था, ध्यान में रखना है। हाल ही में आई टू you to की उप मंत्रालय बैठक की मेजबानी किसने की है? तो यूएई ने की है। आई टू you to की एक न्यू ग्रुपिंग है, जैसे इसमें है आई टू मतलब कि हो जाएंगे इंडिया और इसराइल, और you to means हो जाएंगे यूएसए और यूएई। ठीक है, ध्यान में रखिएगा। और इसको वेस्ट एशियन क्वाड भी कहते हैं, West Asian Quad, Quad countries है ना, तो बट अगर वेस्ट एशिया की बात करें तो वेस्ट एशिया में ये सभी देश हैं, जैसे इंडिया, इसराइल, यूएसए और यूएई, तो ये इस तरीके से आपको ध्यान में रखना है।
जीएसटी परिषद की उनचासवीं बैठक किस शहर में हुई थी? तो ये नई दिल्ली में हुई थी, ध्यान में रखना है जीएसटी परिषद की। बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ संपन्न हुआ? तो ये फिजी में हुआ था, फिजी की राजधानी सुवा। तो थीम 2023 की बात करें तो हिंदी सम्मेलन आपको ध्यान में रखना है, बारहवां वाला फिजी में हुआ था। Hindi from traditional knowledge to artificial intelligence, ये 2023 की थीम थी। विश्व हिंदू सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित होगा? तो ये थाईलैंड में से 26 नवंबर तक आयोजित हुआ था 2023 में। और थीम की बात करें जयस्या अयंतम धर्मा, इसका मीनिंग है धर्म द अबोर्ड ऑफ विक्ट्री, तो ध्यान में रखिएगा धर्म ही सर्वोपरि है। कौन सा राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश भारत की पहली जमी हुई झील मैराथन की मेजबानी कर रहा है? इसका सही उत्तर हो जाएगा लद्दाख। जनवरी 2023 में भारतीय विज्ञान कांग्रेस 2023 के 108वें संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया? इसका सही उत्तर हो जाएगा नागपुर। देखिए थीम की बात करें तो science and technology for sustainable development with women empowerment, तो महिला सशक्तिकरण के साथ में सतत विकास किस क्षेत्र में? साइंस और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में। तो इस उद्देश्य या फिर इस थीम के साथ नागपुर में भारतीय विज्ञान कांग्रेस 2023 के 108वें संस्करण का आयोजन किया गया था। और ये जो भारतीय विज्ञान कांग्रेस है ना, इंडियन साइंस कांग्रेस, इसको फर्स्ट टाइम इस्टेब्लिश यानी कि स्थापना किया गया था 1914 में। और 107वां वाला जो हुआ था ये बेंगलुरु कर्नाटक में हुआ था। इसका जो पहला सेशन हुआ था 1914 में ये कलकत्ता में हुआ था। और 108वां वाला यदि बात करें तो ये नागपुर महाराष्ट्र में हुआ था और 107वां वाला बेंगलुरु कर्नाटक में हुआ था। किस शहर ने वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 की मेजबानी की है? इसका सही उत्तर हो जाएगा दुबई। ठीक है, तो इस तरीके से हमारे यहाँ पे सभी इंपॉर्टेंट Summits खत्म होते हैं। और ये क्वेश्चन आपके लिए है, इसका सही उत्तर आपको कमेंट सेक्शन में देना है कि एससीओ शिखर सम्मेलन 2023 का मेजबान देश कौन सा है। Thank you so much for watching this. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। टिल then take care, अपना खूब सारा ख्याल रखिए।